Hey guys, welcome back to the channel. मेरा नाम आकाश और आप देख रहे हैं technical Family. आज के वीडियो में मैं आपको यहाँ पे YouTube के तीन अपडेट्स बताने वाला हूँ। जी हाँ, आपको मैं यहाँ पे तीन अपडेट्स बताऊंगा YouTube के, जो कि काफ़ी अच्छे अपडेट यहाँ पे आ जाते हैं निकल के, और YouTube की तरफ से एक बहुत ही अच्छे अपडेट्स हैं। आपको अगर ये अपडेट्स के बारे में नहीं पता है तो आप ये पूरा वीडियो देख के समझ जाओगे कि ये कौन कौन से YouTube के अपडेट्स है। मैं आपको इस वीडियो में YouTube के अपडेट्स के बारे में ही बताने वाला हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको मैं पूरे बताऊँगा कौन कौन से अपडेट है। और आपने अभी तक हमारे चैनल technical Family को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, उससे क्या होगा, आपको हमारे चैनल की वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती रहेंगी। तो बिना टाइम वेस्ट की वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। हम यहाँ पे अपने सबसे पहले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि YouTube स्टूडियो में अपडेट आया है। YouTube स्टूडियो में पहले क्या होता था, आपको लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे थ्री डॉट्स वाले लाइन मिल जाता था, उस पर क्लिक करते थे तो आपको यहाँ पे वीडियोस, एनालिटिक्स, कमेंट्स, बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते थे। पर अब इस फीचर को चेंज करके आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो, ये पूरा फीचर जो है आपको पहले फ्रंट पेज पे ही नीचे वाले बार पे आपको देखने को मिल जाता है। जी हाँ, आपको बॉटम वाले बार पे देखने को मिल जाएगा। इस सभी के सभी फीचर काफ़ी आसान कर दिए हैं। आपको सिंपल से नीचे ही क्लिक करके आपको जो भी देखना है, एनालिटिक्स, कमेंट्स, वीडियोस, अपना डैशबोर्ड, सब कुछ आप ए, अपने एक ही पेज पर देख सकते हैं। और दूसरा फीचर्स के अंदर ऐड किया है कि जब आप यहाँ पे थंबनेल एडिट करते थे, थंबनेल यहाँ पे लगाते थे अपने वीडियोस पर, एक पेंसिल वाले ऑप्शन जहाँ पे अपना टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखते थे, फिर उसके बाजू में एक आपको एडवांस सेटिंग मिल के मिल जाता था नेक्स्ट पेज पर। तो उस एडवांस सेटिंग को फीचर को हटा के टैग वाले ऑप्शन के नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ आ चुका है। आपको कोई भी पेज पे जाने की जरूरत नहीं, आपको एक ही पेज पर सब कुछ ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि इसमें आता है क्रिएटिव लाइसेंस का आता है, फिर आपको कौन से कैटेगरीज में वीडियोज़ बनाते हो, वो सब कुछ आपको इस एक ही पेज पर देखने को मिल जाएगा। तो ये काफ़ी कमाल का अपडेट हो जाता है कि आपको कोई दूसरे पेज पर जाने को नहीं मिलेगा, सब कुछ आपको एक ही पेज पर देखने को मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने यहाँ पे सेकंड अपडेट की। सेकंड अपडेट जो कि पहले मैंने आपको यहाँ पे बनाया था एक वीडियो, उसमें मैंने आपको यहाँ पे बताया था 500 प्लस सब्सक्राइबर वाले को 12 अक्टूबर से यहाँ पे कम्युनिटी टैब मिल जाएगा अपने अपने चैनल पर। पर ये कई लोगों में चैनल पे नहीं मिला है कम्युनिटी टैब। तो मैं आपको बता देता हूँ क्यों नहीं इनको मिला है, क्योंकि पहले भी क्या होता था, जब भी, भी किसी का 1000 सब्सक्राइबर पूरा होता था तो उनको कम्युनिटी टैब कम से कम वन वीक के बाद ही मिलता था। जी हाँ, सेवन डेज़ के बाद ही यहाँ पे कम्युनिटी टैब मिलता है। तो अभी जिसका 500 सब्सक्राइबर्स पूरे हुए हैं तो उनको वन वीक के बाद ही देखने को मिलेगा उनका कम्युनिटी टैब। तो आप यहाँ पे वेट कर ले कम से कम सेवन डेज़ का, उसके बाद आपको पक्का मिल ही जाएगा कम्युनिटी टैब। तो ये बहुत लोगों को अभी तक नहीं मिला है, तो सेवन डेज़ के बाद आपका 500 सब्सक्राइबर जब भी पूरा हो गया है उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने यहाँ पे थर्ड अपडेट की। थर्ड अपडेट पहले क्या होता था, आपको 1000 सब्सक्राइबर चाहिए रहता था। अगर आप यहाँ पे अपने टाइटल में किसी दूसरे पर्सन को मेंशन करते थे, जैसे कि किसी और के चैनल को मेंशन करते थे, एट द रेट लिख के आप वहाँ पे किसी को भी मेंशन कर देते थे, तो पर उसके लिए आपको यहाँ पे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर चाहिए था। पर आप यहाँ पे YouTube ने अपनी पॉलिसी यहाँ पे चेंज कर दी है, अब आपको सिर्फ यहाँ पे फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर्स ही चाहिए। जी हाँ, अब आपको यहाँ पे 500 सब्सक्राइबर चाहिए। उसके बाद आप यहाँ पे अपने टाइटल में किसी भी यूज़र को मेंशन कर सकते हैं एट द रेट लिख के उस यूज़र को यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं अपने वीडियोस के टाइटल पर। तो ये पहले फीचर आपको 1000 सब्सक्राइबर के बाद देखने को मिलता था, अभी आपको 500 सब्सक्राइबर पे ही देखने को मिल जाएगा। इन तीनों अपडेट में से आपको कौन सा अपडेट ज़्यादा अच्छा लगा आप हमें नीचे भी कमेंट करके बता सकते हैं। तीनों अपडेट कमाल के हैं, यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स आपको तीनों अपडेट में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे जो पहले 1000 सब्सक्राइबर्स पे होता था उसको youtube ने यहाँ पे घटा के कम से कम 500 सब्सक्राइबर्स पे ही फीचर ला दिया है। तो ये भी काफ़ी कमाल का अपडेट्स हो जाता है। तो ये अपडेट भी तीनों के तीनों काफ़ी अच्छे youtube की तरफ से अपडेट हो जाता है। तो बस फ्रेंड वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया आपको तीनों अपडेट्स के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार एक बार यार वीडियो को लाइक कर देना। और अभी तक आपने हमारे चैनल technicalfamily को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, उससे क्या होगा आपको हमारे चैनल की वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती रहेंगी। तो बस फ्रेंड वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं Next Video में।